नमस्कार, मैं सोनल और आज मैं आपके साथ व्रत में खाए जाने वाली पनीर की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। वैसे तो व्रत का सभी खाना देसी घी में बनता है, बट अगर आप तेल खाते हैं तो आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने इस रेसिपी में अदरक का इस्तेमाल किया है। अगर आप व्रत में अदरक नहीं खाते हैं तो अदरक का इस्तेमाल ना करें। सब्ज़ी में कुछ बातों का ध्यान रखिए। पहला, मैंने इस रेसिपी में काजू का इस्तेमाल किया है। काजू को आपको 1 घंटा गर्म पानी में भिगो के रखना है। इस प्रोसेस से काजू का पेस्ट फाइन रहेगा। सब्जी में मैंने 2 से 3 चम्मच ताज़ी मलाई का इस्तेमाल किया है। अगर आप व्रत में क्रीम खाते हैं तो आप क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ग्रेवी का पेस्ट ऐड करने के बाद इस बात का ध्यान रहे कि सब्जी को लगातार चलाते रहें। ग्रेवी में काजू होने की वजह से काजू नीचे पैन में चिपक सकता है और आपकी सब्जी जल सकती है। ग्रेवी को तब तक पकाएं जब तक ग्रेवी घी ना छोड़ दे। सब्जी में दही ऐड करने के बाद धीमी आंच पर लगातार दही को एक ही डायरेक्शन में चलाते रहें जब तक सब्जी में उबाल ना आ जाए। इससे आपका दही फटेगा नहीं। जय माता दी।